साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके ही अपने चैनल पर। एक नई साखी के साथ फिर से हाजिर हूँ मैं। साध संगत जी, अक्सर ऐसा होता है कि जब हम कोई नया काम शुरू करते हैं तो कुछ नकारात्मक मानसिकता के लोग आकर हमारा हौसला गिराने की कोशिश करते हैं, जबकि आवश्यकता है कि जब भी हम कोई नया काम शुरू करें तो पूर्ण सोच विचार करके वो काम करें। उसके बाद आत्मविश्वास और दृढ़ निश्चय के साथ उस काम में जुट जाएं, तभी हमें उस काम में सफलता प्राप्त होगी। और आज की साखी इसी विषय पर आधारित है। चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक मकड़ी थी। वो मकड़ी अपना जाला बनाने के लिए किसी उपयुक्त स्थान की तलाश में थी। वो चाहती थी कि उसका जाला ऐसे स्थान पर हो जहां ढेर सारे कीड़े मकोड़े और मक्खियां आकर फंस जाएं। इस तरह से वो मज़े से खाते पीते और आराम करते हुए अपना जीवन बिताना चाहती थी। उस मकड़ी को एक घर के कमरे का एक कोना पसंद आ गया और उसने वहां जाला बनाने की तैयारी शुरू कर दी। उस मकड़ी ने अभी अपना जाला बुनना शुरू किया ही था कि वहां से गुजर रही एक बिल्ली उस मकड़ी को देखकर जोर जोर से हंसने लगी। मकड़ी ने जब बिल्ली से उसके हंसने का कारण पूछा तो बिल्ली ने कहा कि मैं तुम्हारी बेवकूफ़ी पर हंस रही हूँ। क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता कि ये स्थान कितना साफ सुथरा है? यहाँ पर ना कीड़े मकोड़े हैं और ना ही मक्खियाँ, तो तुम्हारे जाले में कौन फंसेगा? साध संगत जी, बिल्ली की ये बात सुनकर मकड़ी ने कमरे के उस कोने में जाला बनाने का विचार त्याग दिया और किसी दूसरी जगह की तलाश करने लगी। उसने घर के बरामदे से लगी एक खिड़की देखी और वहां वो जाला बनाना शुरू करने लगी। अभी उस मकड़ी का जाला आधा बुनकर तैयार ही हुआ था कि तभी एक चिड़िया वहां आई और उस मकड़ी का मजाक उड़ाने लगी। उस चिड़िया ने मकड़ी से कहा कि अरे, क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है जो तुम इस खिड़की पर जाला बुन रही हो? जब तेज हवा चलेगी तो तुम्हारा जाला भी उड़ जाएगा। साध संगत जी, मकड़ी को चिड़िया की बात सही लगी। उसने तुरंत खिड़की पर जाला बुनना बंद कर दिया और दूसरी जगह की तलाश करने लगी। ढूंढते ढूंढते उस मकड़ी की नज़र एक पुरानी अलमारी पर पड़ी।
उस अलमारी का दरवाज़ा भी थोड़ा खुला हुआ था। साध संगत जी, वो मकड़ी वहाँ जाकर अपना जाला बुनने लगी कि तभी वहाँ पर एक दूसरा कीट आया और उसको सलाह देते हुए बोला कि इस स्थान पर जाला बनाना व्यर्थ होगा, क्योंकि ये अलमारी बहुत पुरानी हो चुकी है और कुछ ही दिनों में इस अलमारी को बेच दिया जाएगा और तुम्हारी सारी मेहनत बेकार चली जाएगी। मकड़ी ने उस कीट की बात को मान लिया और अलमारी में जाला बुनना बंद कर दिया और किसी दूसरे स्थान की खोज करने लगी। लेकिन इन सब के बीच पूरा दिन निकल चुका था। अब मकड़ी थक चुकी थी और भूख प्यास से उसका हाल बेहाल हो गया था। अब उसमें इतनी हिम्मत नहीं रह गई थी कि वो जाला बना सके। साध संगत जी, वो मकड़ी थक हार कर एक स्थान पर बैठ गई। वहीं पर एक चींटी भी बैठी हुई थी। अब थकी हारी मकड़ी को देखकर चींटी ने कहा कि मैं तुम्हें सुबह से देख रही हूँ, तुम जाला बुनना शुरू करती हो और दूसरों की बातों में आकर उसे अधूरा छोड़ देती हो। जो दूसरों की बातों में आता है उसका तुम्हारे जैसा हाल ही होता है। चींटी की बात सुनकर मकड़ी को अपनी गलती का एहसास हुआ और वो पछताने लगी। साध संगत जी, अक्सर ऐसा ही हमारे साथ भी होता है कि जब भी हम कोई नया काम शुरू करते हैं तो कुछ नकारात्मक मानसिकता के लोग आकर हमें हतोत्साहित करने लगते हैं। ऐसे लोग भविष्य की परेशानियां और समस्याएं गिनाकर हमारा हौसला तोड़ने की कोशिश करते हैं और कई बार हम उनकी बातों में आकर अपना काम उस स्थिति में छोड़ देते हैं जब वो काम पूरा होने की कगार पर होता है और बाद में समय निकल जाने पर हम पछताते रह जाते हैं। जबकि ज़रूरत तो ये है कि जब भी हम कोई नया काम शुरू करें तो पूर्ण सोच विचार करके काम को शुरू करें और उसके बाद आत्मविश्वास और दृढ़ निश्चय के साथ उस काम में जुट जाएं। वो काम ज़रूर पूरा होगा। अगर जीवन में सफलता प्राप्त करनी है तो लक्ष्य के प्रति ऐसा ही दृष्टिकोण हमें रखना होगा। साध संगत जी, इस दुनिया के कई लोग आपके आगे बढ़ने के रास्ते में कई कांटे बिछाएंगे। कोई आपकी सफलता से ईर्ष्या के कारण आपको बेकार में ही भला बुरा कहेगा तो कोई आपसे आगे निकलने के लिए ऐसे रास्ते अपनाता हुआ दिखेगा जो आपके आदर्शों के खिलाफ हो। ऐसे में आपको हतोत्साहित नहीं होना, बल्कि साहस के साथ आगे बढ़ना है। साध संगत जी, एक बार एक किसान का बैल एक कुएं में गिर गया।
वो बैल घंटों जोर जोर से रोता रहा और किसान सुनता रहा और वो किसान विचार करता रहा कि उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं। अंत में उस किसान ने फैसला किया कि चूंकि वो बैल काफ़ी बूढ़ा हो चुका था, इसीलिए उसे बचाने से कोई लाभ नहीं होने वाला था और इसीलिए उसे कुएं में ही दफना देना चाहिए। किसान ने अपने सभी पड़ोसियों को मदद के लिए बुलाया। सभी ने एक एक फावड़ा पकड़ा और कुएं में मिट्टी डालनी शुरू कर दी। जैसे ही बैल की समझ में आया कि ये क्या हो रहा है, वो जोर जोर से चीख चीख कर रोने लगा और फिर अचानक ही वो आश्चर्यजनक रूप से शांत हो गया। साध संगत जी, सब लोग चुपचाप कुएं में मिट्टी डालते रहे। तभी किसान ने कुएं में झांका तो वो आश्चर्य से सन्न रह गया, क्योंकि अपनी पीठ पर पड़ने वाले हर फावड़े की मिट्टी के साथ वो बैल एक आश्चर्यजनक हरकत कर रहा था। वो बैल हिल हिल कर उस मिट्टी को नीचे गिरा देता था और फिर एक कदम बढ़ाकर उस पर चढ़ जाता था। जैसे जैसे किसान और उसके पड़ोसी उस पर फावड़ों से मिट्टी गिराते, वैसे ही वो हिल हिल कर उस मिट्टी को गिरा देता और एक सीढ़ी ऊपर चढ़ आता। जल्दी ही सबको हैरान करते हुए वो बैल कुएं के किनारे पर पहुंच गया और फिर कूद कर बाहर निकल आया। साध संगत जी, आप भी याद रखिए, आपके जीवन में भी बहुत तरह से मिट्टी फेंकी जाएगी, बहुत तरह की गंदगी आप पर गिरेगी, किंतु हमें किसी भी परिस्थिति में धैर्य नहीं खोना है और पूरी मेहनत के साथ अपना काम करना है। हमें ज़रूर उस काम में सफलता मिलेगी। साध संगत जी, उम्मीद करती हूँ कि साखी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो अपने विचार कमेंट द्वारा ज़रूर बताइएगा और साखी को बाकी संगत के साथ भी शेयर कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी नई साखी के साथ, नए विचारों के साथ। तब तक के लिए Dhan nirankar ji.